हम आपको इस यूटूब के माध्धम से जो भी सत्य घटना बताते हैं वह 100% प्रमारित है और चमतकार से बाबा का भरा हुआ है उसी प्रकार एक घटना 2009 का आज हम आपको बता रहे हैं साई बाबा सेवासरम करगी रोर कोटा में एक किनारे पर दो एकर पर निर्मित इस्थापित है और वह परिछेत पूरा पहाड़ी परिछेत्र होता है और वहां दो तीन वार्ट के मोहलेवासी भी निवास करते हैं मगर वहां सब से ज़्यादा पानी की समिस्या है और अभी तक सो डेल सो जितने उस वार्टो में बोर हुआ है सभी बोर फेल खा गये पानी प्राप्त नहीं हुआ है सरकारी पाइप के द्वारा उस मोहले पर पानी बाहर से सप्लाई की जाती है और तब हमारी इच्छा थी कि आश्रम में एक बोर किया जाए तब कुछ लोगों ने तयार किये और हमें बोले गुरुजी अब आप ये बताईए कि हम यहाँ पर मसीन कहाँ पर इस्थापित करें हमने बाबा का धान लगाया बाबा ने कहा कि द्वार का माई के बाजू में बोर करवाये तब एक इंजिनियर आया उसने कहा नगर पंचायत का इंजिनियर आया उसने कहा कि दर्थ का यहाँ पैसा बरबात करने से कोई मतलब नहीं होगा क्योंकि इस वाग में बोर बुरी तरा फेल है हमने कहा साई का चमतकार आपको दिखना है तो इस मसीन को पुना चालू करिये और देखिये बाबा का क्या चमतकार होता है करीब डेल बजे रात तक 270 फिट गहराई के बाद भी पानी नहीं आया तब मैंने बाबा की धूनी के पास गया और जब बाबा की धूनी के पास गया इधर मसीन चल रही थी धूनी की अंगार छत तक जाती भी दिखाई दी और जब बाहर आया मसीन संचालक ने कहा गुरू जी तीन इंची पानी आ गया जी हाँ तीन इंची पानी आ गया जो पानी आस्रम में भी उप्योग होता है और आस्रम की ओर से बाजु में महले को पानी सप्लाई दी जाती है जो सुबा साम खुलता है आपको यह मैं पताने जा रहा हूँ जो काम नहीं हो सकता है वह काम साहिं बाबा करा के दिखा देते हैं या पानी का चमतकार का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो जै साहिनार ओम साहिराम के नाम पर लाइक करिए, सेयर करिए और लाल बटन को जरूर दबाईए ओम साहिराम